सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं राजेश सिंह आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल technical rajesh में। तो दोस्तों आज का मैं बात करने वाला हूं digipay के ऊपर। digipay में आज मैं बात करूंगा, अगर आप जितने भी भाई बंधु यूज कर रहे हैं digipay को तो उनको बैलेंस इंक्वायरी करना नहीं आता है आधार कार्ड नंबर से किसी भी बैंक का, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए बना हुआ है। अगर आप लोग को पता भी है तो एक बार इस वीडियो को वॉच कर लीजिएगा, क्योंकि अभी लेटेस्ट अपडेट होते रहते हैं बार बार। तो चलिए अपना वीडियो में स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहूँगा, जितने भी भाई बंधु मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑल करेगा, जिससे मैं नए वीडियो डालूं तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर आप लोग मेरे पुराने वीडियो आप लोग नहीं वॉच किए हैं, csc के मैंने ये बना रखे हैं, बहुत सारे ऑफर आते रहते हैं, तो मैंने सारे वीडियो बना रखे हैं हर एक हर एक अपडेट पे, तो इनको जाके आप वॉच कर सकते हैं। तो चलिए अपना वीडियो में स्टार्ट करते हैं। हम आ जाते हैं digipay पे। digipay पे आने के बाद में मैं अपना यहाँ पे CSC ID यहाँ पे टाइप करता हूँ। मैंने अपना CSC ID यहाँ पे टाइप कर दिया और यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक कर देने के बाद में यहाँ पे स्कैन का ऑप्शन है, स्कैन पे क्लिक करूँगा तो हमारी मशीन पे लाइट जल जाएगी। तो मैं अभी कैप्चर कर दिया, इसको सक्सेस हो गया। ये वेट कर रहा है, सिक्योरिटी कोड जनरेट करेगा। तो ये भी पूछेगा आप किस पे ओटीपी लेना चाहते हैं। तो यहाँ पे देखिए गेट ऑन गेट ऑन मोबाइल, तो मैं यहाँ पे क्लिक कर ले रहा हूँ एंड जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर दे रहा हूँ। तो हमारे फ़ोन पे अभी ओटीपी ये सेंड करेगा जो हमारा रजिस्टर्ड नंबर है। तो हमारे फ़ोन पे अभी ओटीपी आ चुका है, तो मैं अपना ओटीपी यहाँ पे टाइप कर दे रहा हूँ। आपके पास जो भी आए वो अपना आप टाइप करिएगा। तो हमने अपना ओटीपी यहाँ पे टाइप करना चालू कर दिया और ये हमारा ओटीपी डालने के बाद में वैलिडेट पे मैंने क्लिक कर दिया और ये हमारा वैलिडेट सक्सेसफुल हो चुका है। तो अब ये दोबारा से ऑटोमेटिक लॉगिन हो जाएगा, इसको मैं दोबारा से ओपन नहीं करना पड़ेगा। तो देखिए ये लोडिंग कर रहा है और ये करने के बाद में देखिए हमारा ये वॉलेट ओपन होके आ चुका है। तो अभी आपको बैलेंस इंक्वायरी करना है, तो आप यहाँ पे जाएंगे बैलेंस पे, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना आप सेलेक्ट करेंगे किस बैंक का आप पेमेंट चेक करना चाहते हैं। तो जैसे कि मैं चेक करना चाहता हूँ पेमेंट पेटीएम पेमेंट बैंक का, ठीक है, तो मैंने वो सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पे अपना आधार नंबर टाइप करना पड़ेगा। तो मैं अपना आधार नंबर टाइप कर दे रहा हूँ, आप जिस व्यक्ति का चेक कर रहे हैं तो उसका आधार नंबर टाइप करिएगा। मैंने आधार नंबर अपना टाइप कर दिया, एक बार इसको आप मैच करा लेना है।
ये करने के बाद में यहाँ पे I here पे क्लिक करना है आपको और यहाँ पे स्कैन फिंगर पे क्लिक कर देना है। तो आपको फिंगर में लाइट जलेगी, आपको फिंगर पुट करना है। कैप्चर सक्सेसफुल हो चुका है। अब ये रिक्वेस्ट प्रोसेसिंग में चालू हो गया है। तो अब ये चेक कर रहा है कि हमारा कितना बैलेंस है पेटीएम पेमेंट बैंक में। तो अभी आप देख पा रहे होंगे मेरे पेमेंट पे पेटीएम पेमेंट बैंक पे मेरे नौ सौ रुपये बैलेंस है। तो ये आपको एक इस तरह से मैसेज मिल जाएगा और आप लोग इसका रिकॉर्ड आप बना के रखिएगा। तो अभी इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। तो आप लोग को ऐसे मालूम पड़ गया कि ये भी कैसे चेक करते हैं। अगर आपको प्रिंट रिसिप्ट प्रिंट करनी है तो प्रिंट रिसिप्ट पे आपको ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे जाके आप प्रिंट रिसिप्ट पे कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पीडीएफ जो भी होगा आपको ऑप्शन शो कर जाएगा। दोस्तों ये छोटा सा अपडेट आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप लोग digipay के ऊपर और भी अगर अपडेट नहीं देखे हैं तो इसका जो अपडेट आया था इंस्टॉल कैसे करते हैं, तो मैंने सारे वीडियो जब बना रखे हैं। आप जाके यहाँ पे प्लेलिस्ट में जाके आप यहाँ पे चले जाइएगा। प्लेलिस्ट में जाने के बाद में आप चले जाएंगे डिजिटल सेवा पोर्टल पे जो हमारा बना हुआ है, और यहाँ पे आप सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो digipay के ऊपर, csc के ऊपर मैंने कम से कम चालीस से पचास वीडियो बना के रखे हुए हैं, तो आप सारे वीडियो वॉच कर सकते हैं अगर आप csc में वर्क कर रहे हैं तो। तो thanks so much for watching my this video. मिलते हैं ऐसे न्यू अपडेट में। Thank you.